हेलो दोस्तों, welcome back to my channel skill study channel. आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले हैं SSC GD Constable 2020 में जो 25 मार्च 2021 को फॉर्म आने वाले थे वो फॉर्म क्यों नहीं आए हैं, क्योंकि मैंने दोस्तों आरटीआई लगाई हुई है, उसके रिप्लाई को लेकर के हम यहाँ पे आपसे बात करने वाले हैं। और ये बहुत ही बड़ी खबर है क्योंकि दोस्तों एसएससी जीडी के लिए लाखों स्टूडेंट इसके फॉर्म का इंतज़ार कर रहे हैं कि एसएससी जीडी की कब इसकी नोटिफिकेशन, कब इसके ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हों तो वो लोग इसके फॉर्म को अप्लाई कर सकें। तो दोस्तों अगर आप लोगों ने SSC GD Constable में फॉर्म को अप्लाई किया है तो आप इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए बिल्कुल एंड तक अवश्य देखना। और दोस्तों एसएससी जीडी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, आप उसके एसएससी जीडी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो चलिए बात कर लेते हैं आरटीआई को लेकर। तो जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे आप मैंने ये स्क्रीनशॉट ले रखा था जब मैंने यहाँ पे आरटीआई के लिए अप्लाई किया था। यहाँ पे आप देख सकते हैं your RTI request filled successful, यानी कि मैंने जो आरटीआई लगाई है वो सक्सेसफुल कंप्लीट हो चुकी है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने अपना नाम लिखा हुआ है यहाँ पे, इसके बाद ये डेट लिखी है 30 मार्च को आरटीआई लगाई थी। यहाँ पे इसका जो पेमेंट होता है वो भी मैंने कर दिया था। ये रेफरेंस आईडी है और ट्रांजैक्शन भी मेरा सक्सेसफुल हो चुका था। और जो मैंने रिक्वेस्ट फिल की थी वो बीएसएफ को लेकर के की गई की गई थी, यानी कि बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स को लेकर के मैंने यहाँ पे आरटीआई लगाई थी। यहाँ पे ये टेलीफोन नंबर आ चुका है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये ईमेल आईडी आ चुकी है और यहाँ से मैंने ये इसका ये स्क्रीनशॉट लिया हुआ है। तो इसका मतलब ये होता है कि आपकी जो आरटीआई है वो कंप्लीट हो चुकी है और 2-3 दिन में आपके क्वेश्चन का जवाब मिल जाएगा। दोस्तों जैसे ही इसका रिप्लाई आता है हम आप लोगों के सामने लेकर के आ जाएंगे कि आरटीआई ने क्या बताया है कि SSC GD Constable की वैकेंसी कब तक आ जाएगी। तो दोस्तों यही एक छोटी सी अपडेट थी जो आप लोगों तक पहुंचानी बहुत ही ज़रूरी थी। तो दोस्तों एक एसएससी जीडी के लिए एक स्पेशल टेलीग्राम चैनल भी बनाया गया है जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा, आप उसको ज्वाइन कर लीजिए क्योंकि वहाँ पे एसएससी जीडी से रिलेटेड पल पल की अपडेट आपको मिलती रहती हैं। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी और एसएससी जीडी से रिलेटेड पल पल की अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाली बेल आइकन को दबा दें ताकि मैं जो भी नेक्स्ट वीडियो लेके आऊँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। Thank you.